अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो बच्चों, मेरा नाम है रिदा अहमद और मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ। तो आज हम अपना Hisa Grammar में से कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। तो चलें चलते हैं, देखते हैं आज हमने क्या पढ़ना है। तो बच्चों, आपके Hisa Grammar में से जो चीज़ आज हम पढ़ेंगे वो है फ़ेल की इकसाम ज़माने के लिहाज से। फ़ेल की इकसाम को ज़माने के लिहाज से फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल में बांटा गया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी फ़ेल क्या होता है। कोई भी काम करना, चाहे वो काम आप करें या मैं करूं, किसी काम के करने को फ़ेल कहते हैं। अगर वो काम गुजरे हुए ज़माने में किया गया है तो वो फ़ेल माजी कहलाएगा। अगर वो काम मौजूदा ज़माने में किया गया है तो वो फ़ेल हाल कहलाएगा। और अगर वही काम आने वाले ज़माने में किया जाएगा तो वो फ़ेल मुस्तकबिल कहलाएगा। तो बच्चों, फ़ेल माजी गुजरा हुआ ज़माना, फ़ेल हाल मौजूदा ज़माना, फ़ेल मुस्तकबिल आने वाला ज़माना। तो इसी तरह किसी भी काम को अगर इन तीन मुख्तलिफ ज़मानों में किया जाए तो फ़ेल की तीन मुख्तलिफ इकसाम कहलाएंगी। तो बच्चों, मैं यहाँ पे आपको एक छोटी सी मिसाल के ज़रिए समझाना चाहूँगी कि फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल कैसे होगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगी फ़ेल माजी की एक मिसाल। अहमद कराची गया था। तो बच्चों, ये है फ़ेल माजी की मिसाल जिसमें अहमद कराची गया था। अहमद जा नहीं रहा और अहमद जाएगा नहीं, अहमद जा चुका है। तो ये फ़ेल माजी की एक मिसाल थी। अब यहाँ पे मैं आपको इसी जुमले को फ़ेल हाल में लिख के दिखाती हूँ। अब हम अहमद को फ़ेल हाल में कराची भेजेंगे। अहमद कराची जा रहा है। तो बच्चों, अहमद मौजूदा ज़माने में कराची जा रहा है, तो ये फ़ेल हाल है। अब देखते हैं इसी जुमले को फ़ेल मुस्तकबिल में कैसे तब्दील करते हैं। अहमद कराची जाएगा, यानी कि अहमद अभी कराची नहीं गया या अहमद कराची नहीं गया था, अहमद कराची जाएगा, यानी कि वो आने वाले ज़माने में कराची जाएगा। तो बच्चों, मैंने एक ही जुमले को आपको फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल में तब्दील करके तीनों इकसाम समझाने की कोशिश की है। तो अब हम क्या करते हैं, अब आपकी किताब में दी गई सरगर्मियों की तरफ बढ़ते हैं और उनको हल करते हैं।
तो बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे सरगर्मी नंबर एक, और ये आपकी किताब में दी गई है। मैं कुछ मिसालों से आपको समझाऊंगी और बाकी की तमाम मिसालें आप खुद हल करेंगे। हमारी पहली सरगर्मी है, दर्ज ज़ैल जुमलों में फ़ेल को ख़त कशीदा करें और दी गई जगह पर लिखिए कि ये जुमले फ़ेल की कौन सी किस्म पे हैं। तो बच्चों, आपको कुछ जुमले दिए गए हैं, आपने उन जुमलों में से फ़ेल को ख़त कशीदा करना है और उसके बाद आपने ये भी बताना है कि ये फ़ेल की कौन सी किस्म है, ये फ़ेल माजी से हैं, फ़ेल हाल से हैं या फ़ेल मुस्तकबिल से हैं। तो चलें पहला जुमला पढ़ते हैं, सितारे चमक रहे हैं। अब आप भी सोचिए, ये जुमला फ़ेल माजी का है, फ़ेल हाल का है या फ़ेल मुस्तकबिल का है? जी, सितारे चमक रहे हैं यानी ये फ़ेल हाल का जुमला है। तो सबसे पहले तो हम इसमें से फ़ेल को ख़त कशीदा करेंगे और इसमें फ़ेल क्या है? चमकना। तो हम इसको ख़त कशीदा कर देंगे, चमक रहे हैं, और हम इसको आगे इसकी किस्म लिखेंगे, फ़ेल हाल, क्योंकि ये काम मौजूदा ज़माने में हो रहा है। ठीक हो गया। अब हम अपना दूसरा जुमला देखते हैं, अमजद गाना गाएगा। तो बच्चों, ये कौन सा ज़माना है? फ़ेल माजी का, फ़ेल हाल का या फ़ेल मुस्तकबिल का? जी, अमजद आने वाले वक्त में गाना गाएगा, तो ये फ़ेल मुस्तकबिल का जुमला है। लेकिन इसमें फ़ेल क्या है? गाना गाना। तो हम फ़ेल को ख़त कशीदा कर देते हैं और इस जुमले की जो सी किस्म है उसको यहाँ लिख देते हैं, फ़ेल मुस्तकबिल, क्योंकि अमजद आने वाले वक्त में गाना गाएगा। ठीक हो गया बच्चों। अगला जुमला देखते हैं, बाजी ने रात का खाना पकाया। बाजी ने रात का खाना पकाया यानी कि बाजी गुजरे हुए ज़माने में खाना पका चुकी हैं। तो ये कौन सा जुमला होगा? ये फ़ेल माजी का जुमला है। तो हम यहाँ पे इसको लिखेंगे फ़ेल माजी। और बच्चों, हम इस जुमले में से फ़ेल को ख़त कशीदा भी करेंगे, खाना पकाना। ठीक हो गया। हमने इस जुमले में से फ़ेल को ख़त कशीदा करके उसकी किस्म इधर लिख दी है। तो बच्चों, अगला जुमला क्या है? अल्लामा इकबाल ने अलग वतन का ख्वाब देखा। सबसे पहले तो इसमें से फ़ेल को ढूंढें। जी, ख्वाब देखा, तो हम इस फ़ेल को ख़त कशीदा कर देंगे। और अब मुझे बताएं, ये फ़ेल माजी का जुमला है, फ़ेल हाल का या फ़ेल मुस्तकबिल का? जी, अल्लामा इकबाल ने गुजरे हुए ज़माने में ख्वाब देखा था ना, तो हम इसको लिखेंगे फ़ेल माजी। आपने इसके आगे जुमले की किस्म लिख देनी है कि ये फ़ेल की कौन सी किस्म से है। ठीक है बच्चों, अगला जुमला है सादिया सबसे मिलकर खेलती है। सादिया सबसे मिलकर खेलती है, तो इसका क्या मतलब है? ये मौजूदा दौर का जुमला है, फ़ेल हाल। तो बच्चों हमने आगे लिख दिया फ़ेल हाल, और इसमें से फ़ेल क्या था? जी, खेलती है, तो हमने फ़ेल को ख़त कशीदा कर दिया। ठीक हो गया। अब अगला जुमला देखते हैं, हामिद ने आइसक्रीम खाई। अब मुझे बताएं ये फ़ेल हाल का जुमला है, फ़ेल मुस्तकबिल का या फ़ेल माजी का? खाई, जी ये फ़ेल माजी का जुमला है क्योंकि हामिद आइसक्रीम खा चुका है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे फ़ेल माजी। ठीक हो गया। अब मुझे जल्दी से बताएं इसमें फ़ेल क्या है? खाना। तो हम खाई को ख़त कशीदा कर देंगे। तो बच्चों ये थे हमारे जुमले जिनमें से हमने फ़ेल को ख़त कशीदा कर दिया और इन जुमलों को जिस ज़माने में ये जुमले बोले गए थे उनके मुताबिक आगे लिख दिया गया है। ठीक हो गया। तो चलें बच्चों अब चलते हैं अपनी दूसरी सरगर्मी की तरफ और देखते हैं उसमें क्या करना है। तो बच्चों अब हम अपनी सरगर्मी नंबर दो को देखते हैं और देखते हैं उसके अंदर हमने फ़ेल की इकसाम के बारे में क्या काम करना है। सरगर्मी नंबर दो, दिए गए जुमलों को पहचान कर लिखिए कि ये फ़ेल की कौन सी किस्म है। हमने जुमलों को पहचान कर उसी तरह लिखना है कि ये फ़ेल की कौन सी किस्म है। फिर इन्हें सामने लिखी गई हदायत के मुताबिक तब्दील करें। तो बच्चों इसके बाद हमें आगे हदायत दी गई हैं कि इन जुमलों को किस किस्म में तब्दील भी करना है। ठीक हो गया। तो चलें अपने जुमले देखते हैं। पहला जुमला है, मैं हमेशा ठंडा पानी पीता हूँ। अब मुझे जल्दी से सोच के बताएं ये फ़ेल हाल का जुमला है, फ़ेल माजी का या फ़ेल मुस्तकबिल? पीता हूँ यानी मैं पानी पीता हूँ, हाल का जुमला है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? फ़ेल हाल। ठीक हो गया बच्चों। और अब हमने दूसरा काम क्या करना था? जी, इसी जुमले को फ़ेल माजी में तब्दील करके लिखना है। तो जब हम इस जुमले को फ़ेल माजी में तब्दील करेंगे तो क्या बनेगा? मैं हमेशा ठंडा पानी पीता था। तो ये हमारा जुमला बनेगा और हम इसको लिखेंगे, मैं हमेशा ठंडा पानी पीता था। हमने इस जुमले को फ़ेल माजी में तब्दील कर दिया। ठीक हो गया बच्चों। अब हम अगला जुमला देखते हैं, देहात के लोग अब जदीद तरीके इस्तेमाल करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले तो मुझे बताएं ये फ़ेल माजी का जुमला है, फ़ेल हाल का या फ़ेल मुस्तकबिल का? करेंगे यानी आने वाले वक्त में करेंगे। तो ये जुमला हुआ जी फ़ेल मुस्तकबिल का। तो हम यहाँ लिख देंगे फ़ेल मुस्तकबिल यानी आने वाला वक्त।
ये तो हमने लिख दिया। अब मुझे जल्दी से बताएं, इसी जुमले को फ़ेल हाल में तब्दील करना है। देहात के लोग जदीद तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक हो गया। अब इस जुमले को हम यहाँ लिखेंगे, देहात के लोग जदीद तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बच्चों हमने इसको फ़ेल हाल में तब्दील कर दिया। ये फ़ेल मुस्तकबिल का जुमला था जिसको हमने फ़ेल हाल में तब्दील कर दिया। अब अपना आखिरी जुमला देखते हैं, गुलामों से सख्त काम लिए जाते थे। तो बच्चों ये किस ज़माने का जुमला है? पुराने ज़माने का। तो मतलब हुआ फ़ेल माजी का। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फ़ेल माजी, यानी गुजरे हुए ज़माने में गुलामों से सख्त काम लिए जाते थे। और हमने इसको तब्दील किस में करना है? फ़ेल मुस्तकबिल में, आने वाले वक्त के हिसाब से। तो हम क्या लिखेंगे? गुलामों से सख्त काम लिए जाएंगे। तो चलें यहाँ इसको लिखते हैं, गुलामों से सख्त काम लिए जाएंगे। जब हमने इसको फ़ेल मुस्तकबिल में तब्दील किया तो वो आने वाले वक्त के बारे में हो गया। तो बच्चों ये थी फ़ेल की तीन इकसाम ज़माने के लिहाज से, फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल। और ये थी आपकी किताब में दी गई दो सरगर्मियाँ जिनको मैंने आपके साथ मिल के हल किया है। मैंने आपको कुछ मिसालों के ज़रिए समझाया है, बाकी की मिसालें आपने ख़ुद से हल करनी है। मुझे यकीन है आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले लेक्चर में फिर हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।